य्युजिव 방 Bundes dot विडियो में आपका स्वागत है इसमें हम जो पढ़ने जा रही हम पढ़ है के अपी की ऐ surned परसॉनल की ओपर धिके की मेनिजेल परसॉनल बसमी ही पढ़ने जारा है के अपने आपने काफे अच्छा topic है पढ़ते हैं से स्टार्ट करते हैं section 2 clause 51 section 2 clause 51 KMP in relation to a company means KMP in relation to a company means the chief executive officer CEO क्या होगा CEO और the managing director MD और the manager तो इसने बोला कि के अगर में डाफने तो की मैनेजर परसुनल होते कौन कोन है तो CEO था आपका यह नि चीफ एग्जेक्यूटिव ओपिसर managing director और manager नमबर तू कंपनी सेक्रेटरी CS नमबर थ्री ओल्टाइम डिरेक्टर नमबर फूर दचीफ फानेशल ओफिसर CFO तो पहले जहां पर जहां देते हैं चीफ एग्जेक्यूटिव ओफिसर नमबर दो मैनेजिंग डिरेक्टर और मैनेजर CEO MD और मैनेजर पहले यह बात होगी यहां पर और लगाने का मतलब क्या है यह मैं आपको पढ़ा हूंगा जहां पर मैनेजर और मैनेजिंग डिरेक्टर की जो डेफिनिशन है उसे हम कवर करेंगा और फिर इस आपको समय होता हूंगा कि क्या मैनेजर दो मैनेजर अपॉइंट हो सकते हैं क्या में एक मैनेजर एक मेंडी को अपॉइंट किया जा सकता है वह हम वहाँ पर पढ़ेंगे यानि वह वीडियो जस्त कुछ टैम बाद आ जाएगी आपके सामने में अभी दयरेक्टर इन होल टाइम ब्लॉइमेंट डाइलें होल टाइम मेंट डैसिनेट इस के अभी बाई पोर्ट यह क्या जाता समझ लेता है मालो टिक है यह आपका को भी डिपाट्मेंट है डन उसके बाद को दूसरा आता है और उसके बाद तो यहां पर आपका मालू कोई भी डायक्टर है या कोई भी है और उसके बाद तिक कोई और आ रहा है तो इसने बोला कि आफिसर नोर्ट मोह दें वन लावल बिलो जाने इंड यहां वाली तो कप्पी है अशनक है इसके लाबा इसने वोला आफिसर नोर्ट मौर्ड डिंवन लावल बिलो देरेक्टर इन ओलन ब्लोमेंट यहनि इससे एक लेवल और नीचे नहीं हुआ छाई जाने इसको यहां नी मैं के अब भी बोलूंगा है दन तो ओफिसर नॉट मोर्ट जैन वन लवर बिलो देरेक्टर इन वोल टाइम इंप्रॉयमेंट डाइस के वाइब हो तो भी ओटी बोर्ड और एक्टर ने उसे भी क्या बोल दिया है के एंप बोल दिया है और साच अधर ऑफिसर एज में प्रस सब्सक्राइब हो जाए निस जिसके बारे में बोल दें कि यह के एंप तो इसको के माना ही पड़े गया है अगला पॉइंट इस ही महीं इस पेस्पाइड कंपनीज टू है वोल टाइब के एंप यानि कुछ ऐसी कंपनीज है जहां पर आपको ओल टाइंग के एंपी रखना होता है तो अब स्पेस्पाइड कंपनीज कौन-कौन से देखते हैं तो अकॉर्डिंट टू सेक्शन दो सुट्रीन सब सेक्शन बंद टू जिरो ट्री सब सेक्शन वन इसने का एवरी स्पेस्पाइड कंपनी कि सैल है था फॉल्विंग फॉल टाइप के एंपी यानि उनके पास यह के एंपी जोडों हो ने चीए अब के अपी क्या दो देखें तो पहला एसने मुला हैं एंटी क्या बोला है मैंजिंग डायक्टर चीफ एक्जिक्टिटीव ऑफिसर और मैंजर ठीक है इन में से कोई एक और है अपी बढ़ी तो मैंजिंग डायक्टर और सीओ चीफ एक्जिक्टीव ऑफिसर और मैंजर और यह नहीं है तो होल टाइम डायक्टर भी है आप बोल सकते हो तो पहला तो यह हो गया एंडी सीओ और मैंजर और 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 एंड इंदियर एक्जिक्टीव नहीं है तो डव्टीव आपके पास होगना चाहिए नहीं होल टाइम डायक्टर दूसरा सीएस होना हो ज़रूरी है और तुसरा सीफो सीफो मतलब चीफ पानेशल ऑफिसर बास समभागें तो यहां प कोई भी ऐसा ओफिसर जो की एक लेवल से ज्यादा नीचे नहीं होना चाहिए अगर नहीं है तो अगर नहीं है तो नहीं होना है यहीं होल टाइम डायक्टर रूल में तो चाहिए चाहिए और साथ में चीफ फानेशल ऑफिस अचीए अब यह स्पेस्वाट कंपनी है कोंसी तो उसने वहले स्पेस्वाट कंपनी के लिए जाना पड़ेगा को रूल एट में रूल एट और कुसका अपैटन ऑफ कंपनी ऑप्वाट में परसनलो दुरूट रूजन-14 रूल एट किसका अप्पाइटंटन ऑफ कंपनी अपाइटन में अनिया डैम परसनलों पर रूजन-14 और यह कहता है कि इसमें को कोई भी हो सकती है पब्लिक प्राइवेट लिस्टिड होने चाहिए और दूसरी अधर पॉब्लिक कम्पनी के बाद कर रहा है जिसकी पेड़ाप से टैन करोड और जादार तो उनके पास कंपनी के पास अब इसमें को कान चीए तो मैं आपको बता जीए रूल कि लिशिट कंपनी पे एक स्पेस्पार कंपनी है अब दूसरा अब अधर पब्लिक कंपनी और उसके पास कि अच्छी है अब यहां पर अब द्रामा स्टाट हो गया था सीएस वालों ने नामा कट जिया था कि दस क्रोड से ज्यादा वाली पेड़ा सब्सक्राइब काम उठाप हो जाना है तो फिसके बाद क्या रूल एट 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 जैए रूल एट एट किसका था वही अपांट्मेंट एंड डाम क्या होई जाने इसका होई तो फिसके पाथ कि साधार हो गया है उसके प्राइट क्लोड या उससे जादा की बीड़ आप कापीटल हो उना चाहिए कि होल टायम कंपनी सेकेटरी होना चीए इसका मना प्राइट कंपनी सारी कवर हो हुई प्राविट कंपनी क्या हो गई सारी कवर हो गई बासम आगया तो यहां पर साफ सा बोला अगर देंग अगर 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 प्राविट लिसको समझाओ आपको तो आपको यह देखना है तो यह किस पर किस को पॉइंट करना है इसमें लिश्टेट कंपनी को तो अपॉइंट करेंगे जड़ेगी प्लस साथ में अधर पब्लिक कंपनी अधर पब्लिक कंपनी जिनकी पेड़ अपशे कैपिटल क्या है यह प्लस सारी कवर हो जाएगी और प्राइविट कंपनी प्राइविट कंपनी जिनकी पेड़ शेकर पाइविट क्रूड अब मोर यह भी यहां कवर हो जाएगी इसका मतलब पब्ली अधर बंदलय के चार से इसकर पांच क्रूड ही देखना है इन सब के लिक्या है लिस्टिट कंपनी है और मोद देखना है ऑस अगर फोबी कंपनी से निंद्ध मिए विए य। कि डेकी साथ में अगर करना यह जिस्की पेड़ान विए प्र करने हैं तो वह भी अपॉंट करेगी बास महा गया तो यह पूरा KMP का कॉंसेट्ट था यह आपको अच्छे समझ मागया होगा अब कोई दिक्काद आती है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में नीचे लिख देना धन्यवाद दोस्तों